सवाल नंबर तीन, निम्नलिखित संख्याओं का वर्गमूल Bhag Vidhi Se ज्ञात कीजिए। इसमें टोटल दस सवाल दिया हुआ है और सभी का वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se. तो आइए एक एक करके सभी सवाल को हम सॉल्व करते हैं। सवाल नंबर तीन का पहला, इसमें दिया हुआ है चार हज़ार चार सौ नवासी, ठीक है, और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se. तो देखिए यहाँ लिखेंगे हल, ठीक है, पहले जो सवाल दिया हुआ है उस सवाल को लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए संख्या को लिख लिए हैं, bhag vidhi se vargmul ज्ञात करना है। पहले इसमें जो संख्या देखिए, ये जो संख्या में अंक है, अंक का हम जोड़ा लगा लेंगे। देखिए जोड़ा लगा लिए, फिर जोड़ा लगा लिए, मतलब अंकों को हम क्या किए, पेयर बना लिए। अब देखिए यहाँ पे चौवालीस है, तो चौवालीस को हम लगाएंगे छः से, ठीक है, सात से लगाएंगे तो सात सत्ते उनचास हो जाएगा, चौवालीस से ज़्यादा हो जाएगा तो नहीं लगेगा, तो छः से लगाएंगे, छः छक छत्तीस, ठीक है। अब देखिए छः यहाँ पे लिखे हैं तो छः यहाँ भी लिखा जाता है और ये दोनों को जोड़ दिया जाता है तो बारह हो गया। अब चार है यहाँ पे, छः है, इससे पैंचा लिया चौदह हो गया, चौदह में से छः गया आठ, ये बचा तीन, तीन में से तीन घट गया तो कुछ नहीं बचेगा, कटकुट हो गया, ठीक है। ऊपर से दो अंक उतरता है तो यहाँ उतरेगा नवासी। तो देखिए यहाँ पे हम सात से लगाएंगे, यहाँ सात लिखे हैं तो यहाँ भी सात लिखेंगे, ठीक है। तो एक सौ सत्ताईस को सात से गुना करेंगे, सात सत्ते उनचास, हाथ में रहा चार, सात दूनी के चौदह और चार अठारह, हाथ में रहा एक, सात एकम सात और एक आठ। देखिए आठ सौ नवासी, यहाँ भी आठ सौ नवासी है तो लगा देंगे हम, ठीक है। देखिए एक सौ सत्ताईस को सात से गुना किए तो इतना आ गया, नौ में से नौ गया कुछ नहीं बचेगा, आठ में से आठ जाएगा कुछ नहीं बचेगा, आठ में से आठ जाएगा कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। वहाँ सात लगाए हैं तो यहाँ भी सात लिखेंगे, इसको जोड़ देंगे तो सात सात चौदह दो और इसका एक हासिल तीन एक, ठीक है। अब तो कुछ अंक है नहीं, यानी कि वर्गमूल बन गया। तो देखिए चौवालीस सौ नवासी इसका वर्गमूल निकाले तो आया है सड़सठ। आप यहाँ पे लिख सकते हैं, इसलिए अभीष्ट वर्गमूल कितना है, सड़सठ है।
सवाल नंबर तीन का दूसरा देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है चौंतीस सौ इक्यासी और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se, ठीक है। तो देखिए इसको हम हल करते हैं। संख्या है चौंतीस सौ इक्यासी, वर्गमूल ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो संख्या है इसमें जो अंक है, अंक का हम जोड़ा लगाते हैं, ठीक है, इधर से, ठीक है, दाहिना तरफ से। देखिए तो अंक है, इसको हम जोड़ा लगा लिए, यहाँ भी जोड़ा लगा लिए, ठीक है, यानी दोनों का जोड़ा लग गया। bhag vidhi se vargmul ज्ञात करना है तो चौंतीस है, तो अगर हम छः से लगाएंगे तो छः छक छत्तीस हो जाएगा, चौंतीस से ज़्यादा हो जाएगा, तो छः से नहीं लगेगा, पाँच से लगेगा। तो यहाँ भी पाँच लिखेंगे, तो पाँच में पाँच से गुना करेंगे तो हो जाएगा पच्चीस। देखिए पाँच यहाँ लिखे हैं तो पाँच यहाँ भी लिखना पड़ता है और ये दोनों को जोड़ दिया जाता है, तो पाँच पाँच दस। अब इसमें घटाइए तो चौदह में से पाँच गया नौ, ये दो बचा तो दो में से दो गया जीरो, ठीक है। ऊपर से उतारेंगे कितना, इक्यासी, तो यहाँ पे नौ सौ इक्यासी है, तो यहाँ पे हम कितना से गुना करें कि नौ सौ इक्यासी हो जाए, तो देखिए यहाँ पे हम नौ लिखेंगे, ठीक है, तो ये हो गया एक सौ नौ। अब एक सौ नौ को कितना से गुना करेंगे, नौ से, यहाँ नौ लिखे हैं इसलिए नौ से ही गुना करना होगा, ठीक है। तो एक सौ नौ को नौ से गुना करते हैं, नौ नौमा इक्यासी, हाथ में रहा आठ, नौ में जीरो से गुना करेंगे जीरो और जीरो में आठ जोड़ देंगे, नौ एकम नौ। देखिए नौ सौ इक्यासी आया है, यहाँ भी नौ सौ इक्यासी है, यानी कि एक सौ नौ को नौ से गुना किए तो नौ सौ इक्यासी आया, ठीक है। यहाँ नौ लिखेंगे, इसको जोड़ेंगे, नौ नौ अठारह और एक है, नौ सौ इक्यासी में नौ सौ इक्यासी घटाइएगा तो कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। तो देखिए इसका हम वर्गमूल निकाले तो वर्गमूल आया है उनसठ। इसका हम वर्गमूल ज्ञात किए तो आया उनसठ, ये उत्तर है, ठीक है। सवाल नंबर तीन का तीसरा, इसमें संख्या है बत्तीस सौ उनचास और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। तो देखिए बत्तीस सौ उनचास, पहले जो संख्या में अंक है इसका हम जोड़ा लगाएंगे, देखिए जोड़ा लगा रहे हैं तो यहाँ पे बत्तीस है, ठीक है। वर्गमूल में जब भी हम सॉल्यूशन करते हैं तो बायां तरफ से करते हैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि जोड़ा लगा हुआ है, यानी कि बत्तीस को हम सॉल्व करेंगे तो बत्तीस को लगाएंगे यहाँ पाँच से, ठीक है। तो यहाँ पाँच लिखे तो यहाँ भी पाँच लिखेंगे, तो पाँच पचे पच्चीस। अगर यहाँ छः से लगाते हैं तो छः छक छत्तीस हो जाएगा, बत्तीस से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो छत्तीस नहीं लगेगा तो पाँच से लगेगा, तो पाँच पचे पच्चीस।
यहाँ पाँच लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे तो पाँच पाँच दस। अब देखिए बत्तीस है, बत्तीस में पच्चीस घटाना है तो कितना बचेगा, सात। ऊपर में देखिए इसके बाद दो अंक लेना पड़ता है तो उनचास है तो यहाँ पर उतर जाएगा उनचास। भागा में कैसे होता है कि एक अंक उतारते हैं बारी बारी से, तो वर्गमूल में क्या होता है कि डबल अंक उतरता है, ठीक है। अब यहाँ पे हो गया सात सौ उनचास, यहाँ पे दस है तो यहाँ पे देखिए अगर हम सात यहाँ लिखेंगे तो एक सौ सात हो जाएगा, तो यहाँ सात लिखे हैं तो यहाँ भी सात लिखेंगे, ठीक है। अब एक सौ सात को सात से गुना करिए, यहाँ देखिए एक सौ सात, इसको सात से गुना करेंगे तो सात सत्ते उनचास, सात एकम सात, देखिए सात सौ उनचास आया। यहाँ भी सात सौ उनचास है, यानी कि सात से लगाएंगे तो लग जाएगा सात सौ उनचास, ठीक है। यहाँ सात लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे तो सात सात चौदह, जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक और एक है। देखिए नौ में से नौ गया जीरो, चार में से चार गया जीरो, सात में से सात गया जीरो, यानी कि शेषफल कितना है, जीरो है। और इसके बाद कोई अंक भी नहीं है, यानी कि इसका हम वर्गमूल निकाल चुके हैं। तो इसको bhag vidhi se vargmul हम निकाले तो देखिए संतावन आया है, यहाँ पे लिखेंगे संतावन, ये आंसर है। देखिए चौथा सवाल, इसमें तेरह सौ उनहत्तर दिया हुआ है और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे लिखिएगा हल, फिर जो दिया हुआ है उसको लिखेंगे, वर्गमूल ज्ञात करना है। तो पहले अंकों का जोड़ा लगाएंगे, तो देखिए जोड़ा लगाए, यहाँ भी जोड़ा लग गया, यानी कि पहले तेरह को हम सॉल्व करेंगे। तो चार से लगाएंगे तो चार चक सोलह होगा, जो कि तेरह से ज़्यादा है, तो चार से नहीं लगेगा, तीन से लगेगा। तो तीन में तीन से गुना करेंगे तो नौ होगा। अब यहाँ पे तीन लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे, ठीक है। देखिए तेरह में से नौ घटाएंगे तो चार बचेगा, ऊपर से उतारेंगे इसको उनहत्तर। अब यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे हम आठ लिखते हैं तो ये अड़सठ हो जाएगा, और अड़सठ को आठ से गुना करिएगा तो इससे ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पे सात लगाएंगे, यहाँ सात लिखे हैं तो यहाँ भी सात से गुना करना होगा, यानी कि सड़सठ को सात से गुना करना होगा। तो करिए गुना कितना आता है, सड़सठ को सात से गुना करेंगे, सत सत्ते उनचास, हाथ में रहा चार, सत छक बयालीस और चार छियालीस, चार सौ उनहत्तर, ठीक है। तो इसके बराबर है तो हम लगा सकते हैं। देखिए सात से गुना किए तो यहाँ पर सात लिखेंगे और इसको जोड़ेंगे, ठीक है। ये वर्गमूल का नियम है कि इसको आप जिस अंक से गुना कर रहे हैं उस अंक को यहाँ पे लिख करके उसमें जोड़ दीजिए, ठीक है। तो सात सात चौदह छः और इसका एक हासिल सात। देखिए नौ में से नौ गया जीरो, छः में से छः गया जीरो, चार में से चार गया जीरो, यानी शेषफल जीरो आ गया। इसके बाद कोई अंक भी नहीं है तो इसका हम वर्गमूल ज्ञात किए तो वर्गमूल कितना आया, सैंतीस।
ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो भी संख्या रहता है इसका यहाँ पे दोगुना रहता है, तब जाके आपका वर्गमूल सही है, ठीक है। ये वर्गमूल का नियम है। यहाँ पे जो भी संख्या है इसका यहाँ पे हमेशा डबल यहाँ होता है। तो सैंतीस का देखिए दोगुना यहाँ पे है, चौहत्तर है। इसका मतलब है कि ये जो वर्गमूल बना हुआ है ये हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है। देखिए पांचवा सवाल, इसमें आपको संख्या दिया हुआ है पाँच हज़ार सात सौ छिहत्तर और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se. तो देखिए पाँच हज़ार सात सौ छिहत्तर है, यहाँ लिखिएगा हल, ठीक है। और देखिए इसका हम bhag vidhi Se निकालते हैं। पहला नियम है कि जो संख्या दिया हुआ है उसमें अंकों का जोड़ा लगाएंगे दाहिने तरफ से, ठीक है। तो इधर से जोड़ा लगाए, फिर जोड़ा लगाए, तो देखिए जोड़ा लग गया, कोई भी अंक इसमें सिंगल नहीं बचा है। तो यहाँ पे इसको हल करेंगे पहले संतावन को। तो संतावन को किस संख्या से लगाएंगे, तो आठ से लगाएंगे तो आठ आठ चौंसठ हो जाएगा, संतावन से ज़्यादा हो जाएगा, तो आठ से नहीं लगेगा सात से लगेगा। तो यहाँ भी सात लिखेंगे, तो सात में सात से गुना करेंगे तो उनचास हो जाएगा। सात से गुना किए हैं तो यहाँ पे सात लिख करके इसको जोड़ देंगे, ठीक है। देखिए सत्रह, सत्रह में से नौ गया आठ, इसको एक हासिल दे दिया तो ये तो चार बचा, चार में से चार गया जीरो, यानी कुछ नहीं बचा, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर दिए, इसके बगल में देखिए छिहत्तर है तो यहाँ पे उतरेगा छिहत्तर, ठीक है। अब यहाँ पे आठ सौ छिहत्तर है तो इसको हम कितना से गुना करें कितना हो जाए, या इसके बराबर हो या इससे कम हो, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो हम यहाँ पे छः से गुना करेंगे, ठीक है। तो देखिए जब यहाँ छः लिखते हैं तो यहाँ भी छः लिखना होगा, अगर यहाँ सात लिखते हैं तो यहाँ भी सात लिखना होगा। जो अंक आप यहाँ लिखिएगा उसी अंक से गुना भी करना होगा, ध्यान रखिएगा, ये वर्गमूल का नियम होता है। तो एक सौ छियालीस लिखे तो एक सौ छियालीस को छः से गुना करेंगे, तो गुना करिए कितना आता है गुणनफल, एक सौ छियालीस है, छः से गुना करते हैं तो छः छक छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः चौके चौबीस और तीन सत्ताईस, हाथ में रहा दो, छः कम छः और दो आठ, आठ सौ छिहत्तर। देखिए यहाँ भी आठ सौ छिहत्तर है तो हम लगा सकते हैं आठ सौ छिहत्तर को, दोनों बराबर है। छः से इसको हम गुना किए हैं तो छः यहाँ पे लिख करके इसको जोड़ देंगे तो छः और छः बारह, चार और इसका एक हासिल पाँच और एक, देखिए एक सौ छियालीस में छः जोड़िएगा तो एक सौ बावन हो जाएगा। इस तरह से इसको थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा यहाँ तक। अब इसको देखिए आठ सौ छिहत्तर में आठ सौ छिहत्तर घटा देंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, यानी कि इसका वर्गमूल हम निकाले bhag vidhi Se तो देखिए वर्गमूल आया है छिहत्तर, ये आपका आंसर है।
सवाल नंबर छः देखिए, इसमें दिया हुआ है संख्या सात हज़ार नौ सौ इक्कीस, ठीक है, और इसका वर्गमूल bhag vidhi Se निकालना है। तो देखिए सात हज़ार नौ सौ इक्कीस है, वर्गमूल ज्ञात करना है। सबसे पहले अंकों का हम जोड़ा लगाएंगे, तो देखिए जोड़ा लगा दिए, यहाँ भी जोड़ा लग गया। तो सेवेंटी नाइन है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे आठ से, तो आठ ही आठ ही चौंसठ। अगर नौ से लगाएंगे तो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा, इससे ज़्यादा हो जाएगा तो वो नहीं लगेगा, आठ से लगेगा, ठीक है। नौ में से चार गया पाँच, सात में से छः गया एक, इसमें इसको घटा दिए। अब यहाँ आठ लिखें तो इसको यहाँ पे आठ लिख के इसको जोड़ेंगे तो आठ आठ सोलह। अब देखिए बगल में, इसके बगल में इक्कीस है तो यहाँ पे उतर जाएगा इक्कीस। अब यहाँ पे कितना से गुना करें, तो देखिए यहाँ नौ लिखेंगे, ठीक है। तो जब नौ लिखे तो हो गया एक सौ उनहत्तर, पहले सोलह था, नौ जैसे ही लगाया यहाँ पे तो एक सौ उनहत्तर हो गया। अब जब नौ लिखें तो नौ से ही गुना करना होगा, ठीक है। तो देखिए एक सौ उनहत्तर को नौ से गुना करके देखते हैं, तो नौ नौवा इक्यासी, हाथ में रहा आठ, नौ छक चौवन, चौवन में आठ जोड़ देंगे तो बासठ हो जाएगा, चौवन आठ बासठ, बाकी रहा छः, नौ एकम नौ और उसमें छः जोड़ेंगे तो पंद्रह, पंद्रह सौ इक्कीस। यहाँ भी पंद्रह सौ इक्कीस है तो पंद्रह सौ इक्कीस में पंद्रह सौ इक्कीस हम लगा सकते हैं आसानी से। देखिए नौ से जब इसको गुना किए हैं तो यहाँ नौ लिख करके इसको जोड़ देंगे तो नौ और नौ अठारह, हाथ में रहा एक, छः और इसका एक, सात, एक है तो एक, ठीक है। इसमें इसको घटाते हैं तो पंद्रह सौ इक्कीस और पंद्रह सौ इक्कीस घटाइएगा तो शेषफल तो जीरो ना बचेगा, यानी कि देखिए यहाँ पे नौ छूट रहा है, नौ यहाँ लिखें तो नौ से गुना भी करना पड़ता है, यानी कि वर्गमूल कितना है, नवासी है। इसका वर्गमूल हम निकाले bhag vidhi Se तो एटी नाइन आया, ठीक है, ये उत्तर है आपका। सवाल नंबर सात देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है पाँच सौ छिहत्तर, यानी तीन अंक का संख्या है। तो देखिए इसका हम वर्गमूल ज्ञात करते हैं bhag vidhi Se. पाँच सौ छिहत्तर है, वर्गमूल ज्ञात करना है। सबसे पहले हम अंकों का जो जोड़ा लगाते हैं, तो देखिए जोड़ा लगाए तो यहाँ पे देख रहे हैं कि पाँच है, पाँच का जोड़ा नहीं लगेगा तो पाँच को सॉल्व करना होगा पहले। तो यहाँ लिखेंगे दो, तो दो से लगाएंगे तो दो दूनी के चार हो जाएगा। तीन से अगर लिखते हैं तो तीन लगाएंगे तो देखिए नौ हो जाएगा, तीन में तीन से गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा, पाँच से ज़्यादा हो जाएगा, तो तीन नहीं लगेगा, दो लगेगा, ठीक है, इसलिए दो लगाए हैं। तो दो में दो से गुना किए चार, यहाँ दो लिखेंगे, फिर इसको जोड़ेंगे हम। ये नियम होता है कि इसको जितना अंक सब गुना कर रहे हैं उतना ही अंक इसमें जोड़िए, ठीक है। पाँच में से चार घट जाएगा, एक बचेगा। अब ऊपर में देखिए छिहत्तर है तो छिहत्तर यहाँ पर उतर जाएगा।
अब यहाँ पे कितना से गुना करें, देखिए अगर यहाँ पे हम पाँच से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा होगा से देखिए चार पहले से है और यहाँ पे अगर हम पाँच लगाते हैं तो पाँच से ही गुना करना होगा। तो देखिए पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच चौके बीस और दो बाईस, दो सौ पच्चीस, एक सौ छिहत्तर से ये ज़्यादा हो गया, यानी कि पाँच नहीं लगेगा। इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक सौ छिहत्तर के बराबर होना चाहिए या इससे कम होना चाहिए, ठीक है। इससे अगर ज़्यादा होता है तो उस अंक को मत लगाइए। तो पाँच लगाए तो इससे ज़्यादा हो गया, तो यहाँ पे लिखेंगे चार, चार लगा के देखिए तो चौवालीस को चार से गुना करेंगे, चार चक सोलह हाथ में एक, चार चक सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर। देखिए यहाँ भी एक सौ छिहत्तर है, इसके बराबर आया है तो इसको लगा सकते हैं आसानी से। तो यहाँ लिखेंगे एक सौ छिहत्तर और इसको चार से गुना किए हैं तो चार लेकर के इसमें जोड़ देंगे, तो चौवालीस में चार जोड़ेंगे तो कितना होगा अड़तालीस। एक सौ छिहत्तर में एक सौ छिहत्तर घटाइएगा तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। ये सब हटा दीजिएगा, ये सब मत लिखिएगा, ये तो हम गुना किए हैं। तो दे, तो देखिए आपका वर्गमूल bhag vidhi Se हम निकाल दिए हैं। पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल bhag vidhi Se निकाले तो देखिए चौबीस आया है, तो यहाँ पे लिखिएगा चौबीस, ये उत्तर हो गया। सवाल नंबर आठ देखिए, आठ में संख्या दिया हुआ है दस सौ चौबीस और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है, तो इसको हम हल करते हैं। देखिए दस सौ चौबीस bhag vidhi Se, तो सबसे पहले अंकों का जो जोड़ा लगाएंगे, तो देखिए यहाँ भी जोड़ा लगा, यहाँ भी जोड़ा लग गया, तो दस है, बाईं तरफ से सॉल्व करते हैं और जोड़ा दाईं तरफ से लगाते हैं, ठीक है। संख्या जो दिया हुआ रहेगा उसमें अंकों का जोड़ा लगाते हैं दाहिना तरफ से और सॉल्व करते हैं हम बायां तरफ से। तो बायां तरफ में देखिए दस है, तो दस को हम यहाँ पे तीन लिखेंगे, तीन में तीन से अगर गुना करेंगे तो नौ होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे आप चार लिखिएगा तो चार चक सोलह हो जाएगा, दस से ज़्यादा हो जाएगा, जो कि नहीं लगेगा, ठीक है। तो तीन लगेगा, तो तीन तिया नौ हो गया। अब इसको तीन से गुना किए हैं तो यहाँ पर तीन लिख करके इसको जोड़ेंगे तो तीन और तीन छः हो जाएगा। अब देखिए दस में से नौ घटाइए, एक बचेगा, ठीक है। इसके बगल में चौबीस है तो चौबीस को यहाँ पे उतारेंगे। अब यहाँ पे कितना से गुना करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए दो से गुना करेंगे, ठीक है। यहाँ दो लिखेंगे तो बासठ हो गया, तो बासठ को गुना करेंगे दो से। जब यहाँ दो लिखे हैं तो यहाँ भी दो लिखेंगे, तो बासठ को दो से गुना करेंगे तो कितना होगा, देखिए बासठ को दो से गुना करेंगे तो दो दूनी का चार और दो छक बारह, एक सौ चौबीस आया, इसके बराबर आ गया, ठीक है। देखिए इसको दो से गुना किए हैं तो दो लिख करके इसको जोड़ेंगे तो बासठ में दो जोड़ देंगे तो चौंसठ हो जाएगा, और एक सौ चौबीस में एक सौ चौबीस घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। तो इसको bhag vidhi Se हम वर्गमूल ज्ञात किए तो वर्गमूल देखिए बत्तीस आया है।
ठीक है। और ये जो हम बनाए हैं ये सही है कि नहीं है, इसको पता कैसे करते हैं? तो देखिए यहाँ पे जो भी संख्या रहेगा इसका हमेशा यहाँ पे डबल रहता है। तो बत्तीस का दोगुना चौंसठ होता है, तो देखिए यहाँ पे चौंसठ है, इसका मतलब है कि वर्गमूल सही है। अगर यहाँ पे पैंसठ रहता तो ये वर्गमूल गलत होता, अगर यहाँ पे तिरसठ रहता तो वर्गमूल गलत होता। यहाँ जो भी रहेगा, अगर यहाँ पे एक है तो यहाँ पे दो होना चाहिए, अगर यहाँ पे दो है तो यहाँ पे चार होना चाहिए, इसका दोगुना यहाँ पे रहता है, ठीक है। सवाल नंबर नौ देखिए, इसमें संख्या है तीन हज़ार एक सौ छत्तीस और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se, ठीक है। तो bhag vidhi Se देखिए इसको हम वर्गमूल ज्ञात करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो संख्या है उसको दाहिना तरफ से अंकों का जोड़ा लगाते हैं, ये पहला नियम है वर्गमूल का। तो देखिए जोड़ा लगा दिए, फिर जोड़ा लग रहा है, जोड़ा लगा दिए, अब तो अंक है नहीं। अब देखिए सॉल्व करते हैं बाईं तरफ से, इधर से, ठीक है। तो इकतीस है तो इकतीस को पहले सॉल्व करेंगे। तो इकतीस को देखिए यहाँ पाँच से लगाएंगे हम, तो पाँच में पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। इसको पाँच से गुना किए हैं तो पाँच लिख करके इसको जोड़ भी देंगे, ठीक है। तो पाँच और पाँच दस। अब इकतीस है, यहाँ पे पच्चीस है, तो इकतीस में पच्चीस को घटाएंगे तो छः बचेगा, ठीक है। अब इसके बगल में देखिए छत्तीस है, तो यहाँ पे उतरेगा छत्तीस। भागा में एक अंक उतरता है और वर्गमूल में डबल अंक उतरता है, ये नियम है, ठीक है। तो यहाँ पे छत्तीस उतर गया, तो यहाँ पे छः सौ छत्तीस हो गया। यहाँ पे दस है, तो देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे छः, तो ये हो गया एक सौ छः, ठीक है। और जब छः लिखे हैं तो छः से ही गुना करना होगा। तो देखिए एक सौ छः को छः से जब गुना करेंगे तो छः छक छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः में जीरो से गुना करेंगे जीरो, और जीरो में तीन को जोड़ देंगे तो तीन, छः एकम छः। देखिए छः सौ छत्तीस आया है, तो इसमें आसानी से लग जाएगा। यहाँ पे छः लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे तो एक सौ छः में छः जोड़िएगा तो एक सौ बारह हो जाएगा। और छः सौ छत्तीस में छः सौ छत्तीस को घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, यानी कि इसका वर्गमूल हम निकाले तो देखिए वर्गमूल आया है छप्पन। सवाल नंबर दस, इसमें संख्या नौ सौ दिया हुआ है और इसका वर्गमूल ज्ञात करना है bhag vidhi Se. तो देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं। संख्या नौ सौ है, ठीक है। सबसे पहले अंकों का जोड़ा लगाएंगे दाहिना तरफ से, तो देखिए जोड़ा लग गया, एक का जोड़ा नहीं लगा, नौ का जोड़ा नहीं लगा, ठीक है। तो पहले नौ को हम सॉल्व करेंगे। नौ है तो यहाँ लिखेंगे तीन, तीन में तीन से गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा, और तीन से इसको गुना किए हैं तो तीन लिख करके इसको जोड़ देंगे तो तीन और तीन छः। देखिए नौ में से नौ गया तो कटकुट यानी कि शेषफल कुछ नहीं बचा। देखिए डबल जीरो है तो यहाँ पर उतारे डबल जीरो। अब नहीं लग रहा है तो क्या करते हैं कि एक जीरो को यहाँ पे लिखते हैं और एक जीरो को यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। अगर डबल जीरो बच रहा है लास्ट में तो एक जीरो को यहाँ बैठा दीजिए और एक जीरो को यहाँ बैठा दीजिए, ये नियम होता है, ठीक है। तो देखिए वर्गमूल कितना आया, तीस आया, यानी कि नौ सौ का वर्गमूल तीस होगा, ठीक है। देखिए इसको हम और समझाते हैं। मान लीजिए कि नौ पे दो जीरो और दो चार जीरो रहता और कहता कि इसका वर्गमूल निकालिए, तब कैसे निकालेंगे। देखिए पहले हम अंकों का जोड़ा लगाते हैं, तो दाहिना तरफ से जोड़ा लगा, फिर जोड़ा लग गया, नौ का जोड़ा नहीं लगा तो पहले नौ को हम सॉल्व करेंगे। तीन तिया नौ, नौ में से नौ गया, कट गया, यानी शेषफल कुछ नहीं बचा। तीन से इसको गुना किए हैं तो तीन लिख करके इसको जोड़ देंगे तो तीनों तीन छः, देखिए ऊपर से उतरेगा डबल जीरो, ठीक है। नहीं लग रहा है तो एक जीरो को यहाँ बैठाइए और एक जीरो को यहाँ बैठा दीजिए, फिर ऊपर से उतरेगा डबल जीरो, ठीक है। देखिए डबल जीरो फिर था तो फिर उतारे, फिर इसका एक जीरो यहाँ बैठेगा और इसका एक जीरो यहाँ बैठेगा, यानी कि इसका वर्गमूल होगा तीन सौ। तो हम तो समझ रहे हैं आप कि हम क्या कहना चाहते हैं। हम यही कहना चाहते हैं कि अगर कोई पूर्ण वर्ग संख्या है और उसके बाद शून्यों की संख्या अगर सम है तो आधा जीरो यहाँ पे बैठाइए और आधा शून्य यहाँ बैठा दीजिए। कहने का मतलब अगर चार शून्य है तो दो शून्य यहाँ बढ़ जाएगा और दो शून्य यहाँ पे बढ़ जाएगा। अगर शून्यों की संख्या दस है तो पाँच शून्य यहाँ बढ़ जाएगा और पाँच शून्य यहाँ पे बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा।